नमस्कार दोस्तों मैं स्मिता और आपका अपने चैनल जायका गजब का में सागत करती हूँ दोस्तों जब भी हम लोग होटल रेस्ट्रोडेंट में जाते हैं तो वहाँ पे एक कामन टेस्टी स्नैक्स हमें खाने को मिलता है जो की है चिली पनीर ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है और हम सोचते हैं कि इसको घर पे बनाना बहुत मुस्किल है लेकिन ऐसा नहीं है हमें बस इसमें दो एक साउस की जरुट होती है जो की बाजार में में आसानी से मिल जाता है और हम घर में और इन सॉस की मदब से इसको घर में ही आसानी से बना सकते हैं तो चलिए बनाते हैं चिली पनी चिली पनी बनाने के पहले मैं एक होड तयार करेंगे यहां मैंने तीन चमश कान फ्लाट लिया है उसको एक बाउल में डाल देंगे दो चमज यहां मैने मैंदा लिए और चौथाई चमज नमक तौथाई चमज काली मिल्श पौडर शौथाई चमज लाल पौडर और यहां मैने आदा चमज अध्रग लेशिं का पेसलिया है अब मिस्समें थोड़ा सा पानी ढालके गार्णा बैटर नियार करेंगे पानी थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे कि इसे के बैटर पतला ना होने पाए यहां मैंने 200 ग्राम पनीर लिया जिसको इस तरह से बड़-बड़ टुक्रों में कट कर लिया है अब जो हमने घोल बनाया है उसमें हम पनीर को डालेंगे और अच्छी तरह से बैटर में हमें को लगा देना है यह मैंने कड़ाय लिए उसमें तेल डाला है जो यह पनीर के टुकड़े है इसको हमें डी-fry करना है इसके पनीर हम थोर थोर करकर डालेंगे नहीं तो वह आपस में चिपक जाते हैं देखिए अब हम इसको पलट देंगे गैस का फ्लेम लो मीडियम के बीच में रखेंगे फ्लेम को दो तो देखिए कई अब पनीर को तलते तो वह इससे से हो जाता है इसमें कोई बार नहीं कुछिक जो कांसराल लगाते हैं उसके साथ इंब किजी को फ्राइए करते हैं तो वह प्रत्मेंंते च्छोड़ देता है यह देखी पनीर को मैंने इससे तल के निकाल लिया है अब श़दिये इसके लिए ग्रेय्वी बनाते हैं यहां पर मैंने कढाई गई असने मैंने तीन चम्मड खिल डाल्ला यहां मैंने पत्ते वाली प्याजली है और एक हरी मिर्च इसको इसना से कट के लिए अब इसमें डाल देंगे अब यहां पे हम आदा चमर लैसन का पेश डाल देंगे इसको बस हमें 30 से 40 सेकंड तक के लिए भूनना है बहुत ज्यादा इसको नहीं भूनेंगे हम यहां मैंने एक स्माल साइज का सिम्ला मेश लिया था और इसको मैंने बड़े टुकड़ों में कट कर लिया है अब हम इसको इसमें इला देंगे इसको इमें बहुत ज्यादा नहीं भूनना है गैस का फ्लेम हम लो मीडियम के बीच में रखेंगे अब चलिए हम इसमें सॉस डालना सुरू करते हैं यहां मैंने दो चम्मच सोया सास अबर मिलर नमक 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 हो डालेंगे क्योंकि सोॉस में नमक होता है यह मैंने एग चम्मच टमैटो सास निया है उसको भी हम ऑने डाल डेहिंगे और एक चम्मच ही dao यह जो पिशारी चीजाओं को मच्छी तरह से मिला देगे लोग मीड़ाम के बीच में रखेंगे यहाँ पर मैंने आदा चमश कांट ला लिया है उसको हम पानी में घोल देंगे थोड़ा सा इस तरह से इसको मच्छी तरह से घोल लेंगे और जो हमने सॉस बनाई है उसमें मिस को डाल देंगे अब हम इसको एक मिनिर तक के लिए पकाएंगे चलिए दोस्तों सॉस यहां पर आप टेस्ट कर लिजिएगा देखिए यहां पर मैंने टेस्ट करके देखा मुझे मिर्ची के माता सुछी कम लग लग ली इसलिए मैंने यहां पर चौथाई चमल मिर्ची और एड़ कर दिया है देखे घर में बनाने का यही फायदा होता है कि आप अपने टेस्ट के अमसार चीजों को बना सकते हैं यह देखे सॉस बनके तयार है अब हम इसमें पनीर डालेंगे और सारी चीजों को में पनीर के साथ अच्छी दा से भिला देना है यहां मैं ड्राई चिली पनीर बना रही हूं और आपको तो पता ही है बच्चे तो इन सब चीजों के बहुत ही सौकीन होते हैं और कोई चीज हम घर में बनाते हैं तो कितनी सफाई से बनाते हैं यहां मैंने कटी हुई हरी प्याज की वो जो डंटी होती हूलिया है उसको मिश में टाल देंगे और अब सारी चीजों को मच्छी तरह से मिला देंगे और बस अब हमें इसे एक मिनट तक के लिए ही पकाना है बहुत ज्यादा हम इसको नहीं पकाएंगे चलिए देखे दोस्तों चिली पनीर बंद के तयार है तो एक बार आप इसको घर पे जरूर ट्राइ कीजे अब चलिए इसकी प्लेटिंग करते है यह देखे दोस्तों चिली पनीर को मैंने प्लेट में निकाल लिया है अब इसकी गारिसिंग में थोड़ा सा इस्प्रिंग यह देखे घर पे ही बाजार जैसा चिली पनीर बन के तैयार है तो इस रेसीप्य को एक बार आप जरूर से जरूर ट्राइ कीजिए थैंक यू